फूलों के बीज। उन दिनों सरदार पटेल भारत के स्वाधीनता संग्राम में भाग लेने के कारण जेल में बंद थे। जेल में अन्य नेता भी थे। एक बार जेल का खुला मैदान देखकर एक नेता बोले, यह मैदान बिल्कुल खाली लगता है। यदि यह फूलों से भरा हुआ होता तो कितना सुंदर उपवन लगता। सभी ने इस पर विचार कर निर्णय लिया कि इस स्थान को एक सुंदर बगीचे में परिवर्तित किया जाए। इस निर्णय पर सरदार पटेल की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। सरदार पटेल एक कृषक परिवार से होने के कारण उन्हें भूमि कृषि से विशेष प्रेम था। वह बोले, आप देखना, हम सबकी मेहनत में कुछ ही समय में इस मैदान में सुंदर फूल खिलेंगे। सभी लोग अपनी पसंद के फूल और फलों के बारे में सुझाव देने लगे। सरदार पटेल ने भी अपनी पसंद के फूलों के बीज पुणे से मंगवाए। मैदान में क्यारियाँ तैयार कर फूलों के बीज बोए गए। उनमें नियमित रूप से क्यारियों में पानी, खाद आदि दिया गया। सभी लोग पूरे उत्साह से हाथ बंटाते, क्यारियाँ बनाते समय और बीज डालते समय सरदार पटेल अक्सर कहते थे, जैसे हम इस मैदान में एक सुंदर बगीचा बना रहे हैं, उसी तरह कुछ समय पश्चात हमारे परिश्रम व संघर्ष से यह देश भी दासता की बेड़ियों से मुक्त होकर एक सुंदर बगीचे की तरह खिल जाएगा, जहाँ सभी धर्मों के लोग प्रेम व सद्भाव से महकते फूलों जैसे रहेंगे। सभी नेता उनकी बातों से सहमत होते हुए बगीचे के काम को पूरे जोश व उमंग से करने लगते हैं। कुछ ही समय में एक वीरान पड़े मैदान को सुंदर फूलों के उपवन में बदल दिया गया। पटेल जी ने कमरे के आगे नीलरंगी फूलों की एक बेल उगा ली। उसकी मनमोहक महक से सुबह शाम वहाँ सुगंध फैल जाती थी। जेल की अवधि पूरा होने पर सरदार ने फूलों के जमा किए बीज सभी नेताओं को भेंट स्वरूप दिए। इस अवसर पर उन्होंने कहा, यह समूह जीवन की मधुर स्मृति का अनोखा प्रतीक है। सभी लोगों ने सरदार पटेल की इस भावपूर्ण अभिव्यक्ति की सराहना की।